Hello friend, jk agriculture classes के जूलॉजी क्लास में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम बताएंगे अमीबा के बारे में जानकारी, जो पार्ट एक है। इसमें अमीबा के जनन, स्ट्रक्चर और गति के बारे में बताएंगे और साथ ही इसके वर्गीकरण के बारे में भी बताएंगे। ना देरी करते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसमें वर्गीकरण को देखते हैं। जगत प्रोटिस्टा, संघ प्रोटोजोआ, वर्ग सार्कोडीना, गण लोबोसिया, वंश अमीबा, जाति प्रोटियस। वैज्ञानिक नाम अमीबा प्रोटियस है। जैसा कि आपको पता होगा कि कैरोलस लीनियस ने वंश और जाति को मिलाकर वैज्ञानिक नाम बनाया, उसी प्रकार हम लिख सकते हैं अमीबा और प्रोटियस। हम द्विनाम पद्धति को ध्यान में रखते हुए इसे तिरछी लाइन में लिखा जा सकता है। वर्गीकरण को हमेशा तिरछी लाइन या तिरछे शब्दों में लिखा जाता है, इसलिए मैंने इसमें तिरछी लाइन में लिखा हुआ है। इस प्रकार के प्रश्न यूपी बोर्ड परीक्षा या अन्य कृषि परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं, जैसा कि 2020 में पूछा जा चुका है। इसी प्रकार का प्रश्न वर्गीकरण के बारे में, तो आप वर्गीकरण के बारे में डिटेल में याद कर लेना। जितने भी सूक्ष्म जीव होते हैं उन्हें प्रोटोजोआ में रखा जाता है, जैसे अमीबा, पैरामीशियम, यूग्लीना इत्यादि जंतु। इसके बाद हम बात करते हैं आवास, यानी कि ये कहाँ पाए जाते हैं। अमीबा के आवास के बारे में जानकारी ले लेते हैं। यह प्रायः अलवणीय, जिसमें लवण नहीं होता है, अलवणीय जल, मिट्टी, कीचड़ तथा तालाबों, पोखरों, झीलों इत्यादि में पाए जाते हैं, पाए जाते हैं। तो इस प्रकार आप आवास के बारे में लिख सकते हैं कि ये कहाँ पाए जाते हैं, इनका स्रोत क्या है, इसके बारे में आप बहुत ही सरल तरीके से लिख सकते हैं। अब हम अमीबा के इतिहास के बारे में जान लेते हैं। अमीबा का इतिहास इतिहास। अमीबा एक ग्रीक भाषा का शब्द है, ग्रीक भाषा का शब्द है। इसे मुक्तजीवी जंतुक कहते हैं। ग्रीस की समुद्री देवी, ग्रीस की समुद्री देवी में परिवर्तन की क्षमता होती है होती है। इसी आधार पर अमीबा को अमीबा को परिवर्तनीय देवी कहते हैं, देवी कहते हैं। अमीबा को परिवर्तनीय देवी क्यों कहते हैं? क्योंकि इनमें पाए जाने वाले कूटपाद हमेशा विलुप्त होते रहते हैं और निकलते भी रहते हैं। इस प्रकार अमीबा का कभी अंत नहीं होता। कुछ वैज्ञानिकों का मत है कि अमीबा एक अमर जंतु है, इसीलिए अमीबा को परिवर्तनीय देवी कहते हैं, क्योंकि इसका परिवर्तन आकार बदलता रहता है, तो इसलिए अमीबा को परिवर्तनीय देवी कहते हैं। इसके बाद हम अमीबा की संरचना के बारे में जान लेते हैं। यह अमीबा की संरचना है और इसमें आप सभी को बताएंगे कि किस अंग को क्या कहते हैं।
इस प्रकार के अंग को कूटपाद कहते हैं। कूटपाद, इन्हें पादाप भी कहते हैं। पादाप यानी कि इन्हें, इन्हीं के द्वारा अमीबा गति करता है या चलता फिरता पानी में है, इसीलिए इन्हें कूटपाद कहते हैं। इनकी संरचना बनती बिगड़ती रहती है, इसीलिए ये एक समान नहीं रहते हैं और इसी प्रकार इसे वैज्ञानिकों ने परिवर्तनीय देवी कहा है। यह बिंदुक रूपी जो चिन्ह चमक रहे हैं, ये इन्हें कहते हैं द्रव, द्रव्य भरा है और इसे कहते हैं केंद्रक, केंद्रक और इसे कहते हैं रिक्तिका, रिक्तिका। जो उत्सर्जन क्रिया में सहायक होती है और ये रिक्तिका के आसपास जो है इन्हें माइटोकॉन्ड्रिया कहते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया। जो बाहर यह दिखा रही है लाइन, इसे कहते हैं सेलवाल यानी कि कोशिका कला, कोशिका कला। अमीबा में संकुचनशील रिक्तिका एक ही पाई जाती है, जबकि पैरामीशियम में दो पाई जाती है और इसमें खाद्य रिक्तिका बहुत ही पाई जाती है। खाद्य रिक्तिका इसे कहते हैं, खाद्य रिक्तिका, ये खाद्य रिक्तिका है, खाद्य रिक्तिका। और ये छोटे छोटे सूक्ष्म बिंदु को कहते हैं एंटोप्लाज्म, एंटोप्लाज्म। इस प्रकार बोर्ड परीक्षा में चित्र बनाने को आता है और संरचना के बारे में दर्शाइए कहता है तो आप इसी प्रकार चित्र बना सकते हैं और दर्शाने को इसी प्रकार कर सकते हैं। अब इसकी संरचना के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। अमीबा का परिमाप 250 से 600 म्यूट्रॉन होता है, जो कि सबसे छोटी इकाई है माप की। यह आपको बता दें कि यह एक कोशिकीय जीव है जिसमें एक ही कोशिका पाई जाती है और यह अनियमित आकार का होता है, अनियमित आकार का होता है। इसका कोई निश्चित आकार नहीं होता है, आकार बदलता रहता है। होता है। इसके बाद हम बात कर लेते हैं अमीबा में पाए जाने में वाले कोशिकांग। अमीबा में पाए जाने वाले कोशिकांग। जैसा कि आपको पहले से ही संरचना में बता चुके हैं कि कोशिका में कौन कौन से कोशिकांग पाए जाते हैं। नंबर एक, केंद्रक। अमीबा में केंद्रक भी दर्शाया गया है, केंद्रक पाया जाता है और केंद्रक के बारे में आप डिटेल में जान सकते हैं, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। और उसके नंबर दो पर आता है खाद्य रिक्तिका। खाद्य रिक्तिका इसे भी स्ट्रक्चर में बता चुके हैं। और उसके नंबर तीन पर आता है संकुचनशील रिक्तिका। संकुचनशील रिक्तिका। नंबर चार, माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया इसे कोशिका का पावर हाउस कहते हैं, क्योंकि कोशिका को पावर ऊर्जा यही से मिलती है। नंबर पाँच, गॉल्जी काय। गॉल्जी काय गोल्गी बॉडी इसे कहते हैं। नंबर छः, राइबोसोम। नंबर सात, लाइसोसोम। इस प्रकार अमीबा में सात अंग से मिलकर अमीबा बना होता है, जिसे कोशिकांग कहते हैं। इसके बारे में आप डिटेल में लिख सकते हैं, यदि बोर्ड परीक्षा में लिखने को आए। इन सभी कोशिकांग पर आपके लिए वीडियो बना देंगे और अलग-अलग से आप लिख सकते हैं। अब हम बात करते हैं अमीबा में गति। अमीबा में गति। अमीबा में गति पानी में कूटपाद जिसे पादाप कहते हैं, द्वारा होती है। जब अमीबा किसी खाद्य कण को यानी कि भोजन को देखता है तो उसके पास अमीबा गोल चक्र जैसा बना लेता है और उसे भोजन के रूप में ग्रहण करता है, जो भोजन खाद्य रिक्तिका में चला जाता है। तो यह तो हो गई अमीबा के गति के बारे में जानकारी। अब हम बात करते हैं अमीबा के पोषण के बारे में, यानी कि भोजन के बारे में। अमीबा का पोषण। अमीबा एक सर्वाहारी प्राणी है, सर्वाहारी प्राणी है जो शैवाल यानी कि एल्गी और जीवाणु आदि जीवों का भक्षण करता है, जीवों को खाता है। यह क्रिया निम्नलिखित चार विधियों द्वारा संपन्न होती है, जो इस प्रकार है। नंबर एक, भोजन का अंतर्ग्रहण।
भोजन का अंत ग्रहण जिसमें अमीबा भोजन को ग्रहण करता है और पकड़ता है। नंबर दो पर आता है पाचन। पाचन में अमीबा भोजन को पाचन करता है खाद्य रिक्तिका द्वारा। नंबर तीन पर आता है अवशोषण। पाचन के बाद अवशोषण करता है। नंबर चार पर आता है वही क्षेपण वही क्षेपण। उसके बाद अमीबा वही क्षेपण करता है, यानी कि बाहर निकालता है भोजन को। तो इस प्रकार अमीबा की पोषण के बारे में बता दिया और इसके बारे में बताते हैं कि जनन किस प्रकार से होता है। अब हम बात करते हैं अमीबा में उत्सर्जन के बारे में। अमीबा में उत्सर्जन के फलस्वरूप के फलस्वरूप अमोनिया व यूरिया उत्पन्न होती है होती है। तो यह तो बात हो गई अमीबा के उत्सर्जन के बारे में। अब हम बात करते हैं अमीबा के जनन के बारे में। अमीबा में जनन या वंशागति के बारे में। अमीबा में जनन पाँच प्रकार से होता है। इसमें नंबर एक पर आता है द्विखंडन। यह द्विखंडन की विधि है। इसमें अमीबा टूटकर दो खंडों में बढ़ जाता है। जिसे देखिए, इसमें अमीबा का जो केंद्रक होता है वो दो खंडों में टूटकर दो भागों में बढ़ जाता है और दो जीवों का निर्माण करता है। जैसे इस प्रकार दो जीव बन गए, ये पुत्री अमीबा, इस प्रकार दो जीवों का निर्माण होता है। इसे ही द्विखंडन विधि कहते हैं। नंबर दो, बहुखंडन। जिस प्रकार द्विखंडन हुआ है उसी प्रकार बहुखंडन भी होता है। नंबर तीन, बीजाणु जनन। नंबर चार, संयुग्मन। संयुग संयुग्मन। नंबर चार पाँच पूर्व जनन। इस प्रकार अमीबा में जनन होता है पांच विधियों द्वारा, जो कि बोर्ड परीक्षा के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आने वाली वीडियो की notification आप तक पहुंच सके और अगला वीडियो देखने के लिए Bell icon को press करें। Thank you.